तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा भाई आप अपने फ़ोन की apps को update kaise करोगे। भाई तीन बातें बताऊंगा, एक तो आपको कैसे करना है, क्यों करना है और कब करना है apps को update, ये मैं आज आपको तीनों पॉइंट क्लियर कर दूंगा। तो भाई अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है भाई। सबसे पहले बताता हूँ apps को update क्यों करते हैं। ये जो भाई हमारे फ़ोन में जो apps होती हैं, जितनी भी हम यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, स्नैपचैट हो, इनके अंदर भाई अपडेट्स आते रहते हैं। अपडेट्स मतलब जो कंपनी है भाई अपने जो ऐप है उसके अंदर नए नए फीचर्स को ऐड करती रहती है, ताकि भाई जो भी उसके अपनी उसमें ऐप में इंप्रूव करना हो वो करती है भाई अब ऑनलाइन, ठीक है। ऑनलाइन अपडेट आ जाएगा, कोई भी नया फीचर होगा आपकी फ़ोन में ऐप में ऐड हो जाएगा, आपको केवल update कर लेना है, ठीक है। और कब करना है भाई, जब भी आपकी ऐप लगे, किसी और की ऐप आप देखते हो, आपको लगे भाई उसके में कुछ नया फीचर है, वो फीचर आपके जैसे व्हाट्सअप चला रहे हो, किसी दूसरे फ़ोन में कुछ आपको नया फीचर दिख रहा है और आपके में नहीं दिखा, जैसे अभी देखा होगा आपने बहुत सारे चेंज हुए व्हाट्सअप के अंदर, तो भाई तब आपको अपनी ऐप को update कर लेना चाहिए, ठीक है। तो और कैसे करना है वो बता देता हूँ भाई। आपको जाना है Play Store के अंदर, Play Store से अपनी ऐप को update करना है। सारी ऐप हम आपको पता है Android फ़ोन में Play Store से ही करते हैं। अब यहाँ पर क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद जैसे व्हाट्सअप को हमें update करना है तो यहाँ पे लिख देंगे व्हाट्सअप, ठीक है। व्हाट्सअप आप लिखोगे तो यहाँ पे सर्च कर लेना, ठीक है। तो एक दो वर्ड लिखते हैं व्हाट्सअप आ जाता है। अब देखो यहाँ पर व्हाट्सअप आपके सामने आ जाएगी, ठीक है, जैसे मेरे में इंस्टॉल है। अब ये यहाँ पे ओपन आ रहा है, ओपन की जगह भाई यहाँ पे आ जाता है update का ऑप्शन, जिस ऐप में update आया होता है यहाँ पे आ जाता है ओपन की जगह update का। अब इसको यहाँ से बैक करते हैं, अब मैं दिखाता हूँ किसी और ऐप में अगर आया होगा तो व्हाट्सअप की जगह आप लिख देते हैं फेसबुक, यहाँ पे फेसबुक लिख देते हैं, फिर एक दो वर्ड ही शुरू का लिखना है, ये फेसबुक आ गई। अब देखो इसके अंदर update आया हुआ है तो यहाँ पर update आया हुआ, अब यहाँ बस आपको update कर लेना है। तो ऐसे करते हैं। और भाई एक साथ सारी apps को करना है तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा अपने प्रोफाइल के ऊपर। देखो यहाँ पे प्रोफाइल है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे, ये देखो यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पे ऊपर ईमेल आईडी, इसलिए मैंने थोड़ा सा उसे नीचे कर दिया है। यहाँ पे आएगा मैनेज ऐप एंड डिवाइस का ऑप्शन, ठीक है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर सारी apps की आपकी पूरी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे आप एक साथ कर सकते हैं अपडेट ऑल, तो ऑल को एक साथ कर सकते हैं, एक एक को करना, एक एक करना कर सकते हैं। इसमें भाई नेट खर्च होता है तो आपके फ़ोन में नेट होना चाहिए या फिर वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है भाई। तो इस तरीके से करते हैं, क्यों करते हैं, कब करते हैं, कैसे करते हैं, तीनों बातें मैंने आपको बता दी हैं। तो वीडियो होती है यहाँ पे ख़त्म, मिलेंगे आपसे अगली video में। Thank you for watching this video.